अपने खूबसूरत चांदी जैसे सफ़ेद पत्तों के लिए मशहूर, जो ऐसे चमकते हैं जैसे उन पर स्टार डस्ट की एक महीन परत छिड़की गई हो। सिल्वर डस्ट इंडोर बागवानी के लिए एक बेहतरीन विकल्प है। यह न केवल दिखने में आकर्षक है बल्कि इसकी देखभाल भी बहुत आसान है। बिगनर गार्डनर्स जो हैं इसे आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसे लगाना बहुत ही आसान है, इसकी प्रोपगेशन करना भी बहुत आसान है। ये मेरा 4-5 साल पुराना पौधा है। तो आप देख रहे हैं किस तरह से झुक गया है, बहुत ही छोटे से पॉट में लगा हुआ है। ये छोटे से छोटे पॉट में भी सरवाइव कर जाता है और इसे ज़्यादा खाद पानी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। बहुत ही कम पानी में बिना खाद के इंडोर आउटडोर कहीं भी इसे रख लो आप, आराम से चलेगा। तो इसी पर आज बात करेंगे। इसका नाम है सिल्वर युक्का पाम और नर्सरी से ये 50 रुपये का आपको आराम से मिल जाएगा, बहुत ही कम प्राइस में। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। नमस्कार, मैं हूं आपकी गार्डनर दोस्त Snehlata. Gardening with art channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं मेरा ये जो पौधा है थर्ड फ्लोर पे मेरा गार्डन है, इसलिए ये जो थोड़ा यहाँ से झुक गया है क्योंकि ये बहुत लंबा सा हो गया है। रात तेज हवा के कारण ये एक साइड को झुक गया है। तो मैं इसे यहाँ से कट कर रही हूँ। कट करके फिर से प्रोपगेट कर लेंगे। इसे उगाना बहुत ही आसान है, इसे तो बच्चे भी ग्रो कर सकते हैं और घर में लगा हुआ ग्रीनरी ऐड करता है और सुंदर भी लगता है क्योंकि इसकी पत्तियां जो हैं सिल्वर जैसी बहुत ही सुंदर लगती हैं, बहुत ही चमकदार सी पत्तियां होती हैं। अगर इस पौधे के साथ हमने लैंडस्केपिंग करनी हो तो ये एक लाइन इस पौधे की लगी हो तो बहुत ही सुंदर ये लुक देता है। तो आप भी इस पौधे को, अगर आप गार्डनर हैं तो जो अगर आप बिगनर्स हैं तो आप इसे ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। लो मेंटेनेंस प्लांट है। देखिए इसकी जो नीचे वाली लीव्स हैं इनको मैं इस तरह से हटा दूंगी क्योंकि हमने इसका जो भाग मिट्टी में दबाना है तो इस पे पत्तियां अगर होंगी तो फिर फंगस लगने का कारण होता है। तो फ्रेंड्स इसके ऊपर ना ही किसी तरह का पेस्ट का अटैक होता है। मेरे पास ये पौधा 4-5 साल से है। तो देखिए इतना सारा जो स्टेम था मैंने इसका कट कर लिया है। इसे कम पानी की ज़रूरत होती है क्योंकि जो इसकी मोटी मोटी सी स्टेम है इसमें ये पानी स्टोर रखता है। तो इतना मैंने इसकी पत्तियां जो है छील ली हैं।
जितनी पत्तियां हमने छील ली हैं फिर से ऊपर से नई ग्रो हो जाएंगी। आपने इसको दबा कर देख लेना है ये कहीं लूज तो नहीं है। अगर इसमें ओवर वाटरिंग हो जाए तो इसका पौधा झुक जाता है, लेकिन ये जो है हवा के कारण झुक गया है, इसलिए ये हार्ड हार्ड सी इसकी स्टेम पड़ी है। तो देखिए ये पहले हम जो पुराना पौधा है इसके में गुड़ाई करके इसको थोड़ा खाद देंगे। कई साल हो गए हैं मैंने इसमें कुछ भी खाद नहीं दिया है। तो मिट्टी देख रहे हैं कितनी हार्ड सी है। पहले मेरा ये पौधा जो है बालकनी में रखा हुआ था शेडेड एरिया में, तो अब मैंने अपना गार्डन जो है पूरे का पूरा ही थर्ड फ्लोर पर बना लिया है। यहाँ पर मैंने शेड लगवा लिया है, शेड के नीचे सेमी शेड में मैंने इसे रखा हुआ है। अगर आप चाहें तो इसे फुल सनलाइट में भी रख सकते हैं। बस बहुत ज़्यादा तेज़ धूप होती है जो गर्मी की जून जुलाई की, तब आप इसे कवर्ड एरिया में सेमी शेड में प्लेस कर दें ताकि इसकी पत्तियां जो है ब्राउन ना हों। <clears throat> गर्मी की तेज़ धूप से इसकी पत्तियां जो है ब्राउन होने लगती हैं और सर्दी जब बहुत ज़्यादा पड़ती है बस थोड़ा, तब हम इसे जो है कवर्ड एरिया में शिफ्ट कर देंगे। बहुत ज़्यादा तेज़ गर्मी और बहुत ज़्यादा तेज़ सर्दी में थोड़ी इसको प्रॉब्लम होती है, बाकी इसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। इसकी मिट्टी बिल्कुल सूखने पर ही आप पानी डालें। <clears throat> और फ्रेंड्स इसकी जो पत्तियां हैं उसके ऊपर आपने बिल्कुल भी पानी स्प्रे नहीं करना है। तो मैंने एक मुट्ठी के करीब इसमें जो है किचन वेस्ट कंपोस्ट डाल दी है। आप इसमें पत्तियों की खाद, वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद भी डाल सकते हैं। मैंने ये 2 साल के बाद खाद डाली होगी। मैं इस पर कभी खाद कम ही डालती हूँ, ऐसे ही ग्रो होता रहता है। तो जहाँ से हमने कट किया है वहाँ पर देखिए हल्दी पाउडर लगा दें ताकि इसमें किसी भी तरह की फंगस ना लगे। जहाँ से कट किया है घबराने की बात नहीं है, यहाँ से 2-3 नए पौधे निकल कर आएंगे। मैं इसी के साथ का एक पौधा आपको दिखाऊंगी, उसके ऊपर कट करने के बाद कितने पौधे निकल कर आए हैं। तो ऊपर से मैंने पानी डाल दिया है, थोड़ा रूट्स में भी हल्दी पाउडर डाल दिया था। तो अब इस कटिंग को हम लगाएंगे। जो ये मेरे पॉट में मिट्टी है, बिल्कुल भुरभुरी सी मिट्टी है, 1/3 गार्डन सॉइल, 1/3 रिवर सैंड और 1/3 जो है इसमें वर्मी कंपोस्ट पहले की मिक्स की हुई है, बट थोड़ा सा मैं इसमें जो है किचन वेस्ट कंपोस्ट और हल्दी पाउडर डालूंगी <clears throat> क्योंकि बहुत पहले खाद जो डाली हुई होती है वो ख़त्म हो जाती है पॉट में। जब हम नया पौधा लगाते हैं तब हमें थोड़ी खाद इसमें मिलानी पड़ती है। तो देखिए एक मुट्ठी के करीब मैंने इसमें ये जो किचन वेस्ट कंपोस्ट है, कुछ दिन पहले मैंने बनाई थी, वीडियो भी शेयर की थी। और आधा चम्मच के करीब मैंने हल्दी पाउडर डाला है ताकि जो कटिंग है इसको फंगस ना लगे। तो इस तरह से आप भी ढेरों पौधे इसके बना सकते हो। लगाना बहुत ही आसान है, इसे लगाना मुश्किल नहीं है। देखिए मिट्टी दिखा रही हूँ, कितनी भुरभुरी सी मिट्टी है। बस इसका ड्रेनेज होल खुला रहना चाहिए। इसकी रूट्स में पानी रुक जाए तो फिर ये बहुत ही जल्दी गल जाता है। बस इसे बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है। अगर इसे 15 दिनों तक आप पानी ना भी दोगे तब इसे कोई परेशानी नहीं होती है। जब परेशानी होती है तो ज़्यादा पानी से होती है। तो इसकी जो स्टेम है, कटा हुआ भाग है, अच्छी तरह से मैंने हल्दी पाउडर लगा लिया है। अब जो हमने गड्ढा लगाया बनाया है उसमें भी हल्दी पाउडर डाल देंगे ताकि इसमें किसी भी तरह की स्टेम में फंगस ना लगे। जब फंगस लग जाती है तो हमारी कटिंग फेल हो जाती है। हम 1-1.5 इंच के करीब इसकी जो स्टेम है मिट्टी में दबा देंगे। जब दबाएंगे तो यहाँ से अच्छी तरह से प्रेस कर दे ताकि किसी भी तरह का एयर बबल ना रहे, स्टेम के नीचे हवा जाने की स्पेस ना रहे। इसको लगाने के बाद हम इसको थोड़ी सपोर्ट देंगे ताकि हमारी स्टेम हवा के साथ हिले ना। हमारा गार्डन बहुत ऊंचा है, थर्ड फ्लोर पे है। यहाँ पर तेज़ हवा जब रात को चलती है तो बड़े वाले पौधे जो हैं हिल जाते हैं। तो देखिए स्टेम को इस तरह से पत्थरों से मैंने सपोर्ट दे दी है ताकि ये बिल्कुल भी हिले ना। तो अब ऊपर से इसमें पानी डालेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, इतना पानी डालेंगे कि बस इसकी मिट्टी जो है हल्की मॉइस्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स अगली बार हमने इसमें पानी तभी डालना है जब मिट्टी पत्थर जैसी सूख जाएगी। तो इसे हम सेमी शेड में रखेंगे, धूप में सीधी में नहीं रखेंगे जब तक इसके नई ग्रोथ शुरू नहीं हो जाती। तो अब हम इसे उठाकर रख सेमी शेड में रख देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा रियो का पौधा है, यहाँ से मैंने कट किया था कुछ दिन पहले, तो इसमें कितने सारे नए पौधे निकल आए हैं। तो ये इस तरह के पौधे कभी भी मर